नमस्कार, आप देख रहे हैं live 24 और मैं हूं आपके साथ सोनाली ठाकुर। हमारा देश एक लोकतांत्रिक देश है। देश में लोक कल्याण के लिए तरह तरह की योजनाएं लाई जाती हैं। इसी तरह अलग अलग राज्य सरकार भी लोक कल्याण के लिए योजनाएं लाती हैं। आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा बेटियों की शादी के लिए क्या है खास स्कीम। बेटियों को सुरक्षित और भरण पोषण के लिए सरकारों द्वारा कई तरह की स्कीम चलाई जाती है। इसी कड़ी में यूपी सरकार की ओर से बेटियों की शादी के लिए एक योजना है, जिसके अंतर्गत सरकार पचास हजार रुपए की आर्थिक मदद देती है। भाग्यलक्ष्मी योजना, इस योजना का उद्देश्य कन्या भ्रूण हत्या और लिंगानुपात को रोकने के लिए शुरू किया गया था। साथ ही शिक्षा को भी इस योजना के तहत कवर किया जाता है। सरकार इस योजना के तहत माता-पिता की आर्थिक मदद करती है और बेटी की पढ़ाई का खर्च उठाती है। इसी योजना के तहत बेटी के जन्म पर पचास हजार रुपए का बॉन्ड दिया जाता है और यह बॉन्ड 21 साल में मैच्योर होता है और फिर इसकी राशि 2 लाख की हो जाती है। इसके साथ ही बेटी के पालन पोषण के लिए जन्म के समय मां को अलग से इक्यावन सौ रुपए दिए जाते हैं। जब बच्ची क्लास सिक्स में प्रवेश लेती है तो तीन हजार रुपए की मदद की जाती है। क्लास एट्थ में पाँच हजार रुपए दिए जाते हैं, दसवीं में सात हजार की मदद दी जाती है और बारहवीं में आठ हजार रुपए बेटी के खाते में जमा किए जाते हैं। इस तरह बेटी की पढ़ाई के दौरान सरकार कुल तेईस हजार रुपए की मदद करती है। लेकिन इस योजना का लाभ लेने के लिए सरकार ने कुछ शर्तें रखी हैं, जिसमें परिवार की आय प्रतिवर्ष दो लाख से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। मतलब ऐसे परिवार जो बीपीएल के अंतर्गत आते हैं वो परिवार इस योजना का लाभ ले सकते हैं। साथ ही जिनका जन्म 2006 के बाद हुआ हो, जिसके लिए बेटी के जन्म के एक महीने के भीतर आंगनवाड़ी केंद्र में रजिस्ट्रेशन करना अनिवार्य है। एक लोक कल्याणकारी राज्य के नाते सरकार का इस तरह की पहलू सराहनीय है।